नमस्कार, Khabrain Abhi Tak देख रहे हैं आप। मैं हूं आपके साथ अर्चना कौशल। हमारे खास कार्यक्रम भाग्य चक्र में आप सभी का स्वागत है। हमारे साथ कार्यक्रम के लिए स्टूडियो में मौजूद हैं आचार्य सतीश जोशी जी। बहुत बहुत स्वागत है आचार्य जी आपका। कार्यक्रम की शुरुआत करेंगे पंचांग से। आचार्य जी से जान लेते हैं आज का पंचांग क्या कहता है।
आज पाँच फरवरी दिन मंगलवार, माघ शुक्ल पक्ष की आज प्रतिपदा तिथि है जो कल प्रातः तक चलेगी। आज धनिष्ठा नक्षत्र है, वो भी पूरा दिन चलेगा। आज इन बच्चों का जन्म होगा, उन बच्चों के जन्म का पहला अक्षर होगा गा, गी, गु और गे। आज व्याघात योग है, प्रातः आठ बज के छप्पन मिनट तक रहेगा। चंद्रमा मकर राशि में है। सायकाल सात बज के पैंतीस मिनट पर कुंभ राशि में प्रवेश कर जाएंगे। सूर्य भगवान भी मकर राशि में है। आज मंगल ग्रह राशि परिवर्तन कर रहे हैं, मीन राशि से मेष राशि में जा रहे हैं। प्रातः सायकाल ग्यारह बज के सैंतालीस मिनट तक पंचक प्रारंभ हो जाएंगे। सायकाल सात बज के पैंतीस मिनट पे आज का राहु काल रहेगा साय तीन बज के पाँच मिनट से लेकर चार बज के पैंतीस मिनट तक। आज दिशाशूल, आज उत्तर दिशा में दिशाशूल है। अगर उत्तर दिशा की यात्रा करनी है तो मिष्ठान खा के यात्रा करें, यात्रा मंगल में रहेगी। आज का शुभ समय, आज का लाभ चौघड़िया रहेगा प्रातः ग्यारह बज के पंद्रह मिनट से लेकर बारह बज के पैंतीस मिनट तक, और अमृत चौघड़िया रहेगा बारह बज के पैंतीस मिनट से लेकर दोपहर दो बजकर पाँच मिनट तक।
आज का पंचांग आचार्य जी ने बताया। राशिफल भी जान लेते हैं कि आज के राशिफल के अनुसार आपका दिन कैसा रहने वाला है और कौन से कार्य आपके लिए शुभ रहेंगे। आचार्य जी राशिफल बताएं। शुरू करते हैं मेष राशि से।
मेष राशि के जातक कारोबार में मंदी का दौर है, धैर्य से काम लें, जल्दबाजी में फैसला ना करें। संतान के विवाह के लिए आप चिंतित रहेंगे। आजीविका के लिए यात्रा करनी पड़ सकती है। वृषभ राशि के लोगों का दिन आज ठीक रहेगा। <clears throat> समय से पहले और भाग्य से ज्यादा किसी को कुछ नहीं मिलता। समाज में आपके कामों की तारीफ होगी। मिथुन राशि के लोगों का दिन शुरुआत में थोड़ा आलस रहेगा। आज परिवार और जीवन साथी को सुनने के लिए असामंजस्य की स्थिति रहेगी। कर्क राशि के लोगों के लिए सोचे हुए काम समय पे होने पर आत्मविश्वास में बढ़ोतरी होगी। संतान की उन्नति के लिए मन प्रफुल्लित होगा।
सिंह राशि के लोग आज कारोबार में नए प्रस्ताव मिलेंगे जो लाभदायक साबित होंगे। संतान पक्ष की जरूरतों को पूरा करने के लिए धन खर्च होगा। कन्या राशि के जातक आज कार्यों में को ना टालें, समय रहते हुए कोर्ट कचहरी का काम अवश्य निपटाएं। धन एकत्रित करने में आप लगे रहेंगे। तुला राशि के जातक आज जिस व्यक्ति से मिलना चाहते हैं उनसे मिल सकेंगे। राज कार्य में बाधाएं आ सकती है। भाग्य उदय के लिए आज शानदार समय है। वृश्चिक राशि के लोगों के लिए राजनीतिक संबंध मजबूत होंगे। धन निवेश से आपको लाभ मिलेगा। कारोबार में अनुभवी लोगों का मार्गदर्शक करें। धनु राशि के लोगों का आज का दिन साझेदारी का लाभ होगा। नया वाहन क्रय करने का आपका मन बन सकता है। मकर राशि के लोगों का मान प्रतिष्ठा में बढ़ोतरी होगी। लालच करने से नुकसान भी हो सकता है। सहकर्मियों के साथ आपका तालमेल नहीं बैठेगा। कुंभ राशि के लोगों के लिए आज जिद्दी व्यवहार से आधिकारिक नाराज हो सकते हैं। कार्य में अवरोध आ सकते हैं। वैवाहिक फैसला लेने से आप आज असमर्थ रहेंगे। मीन राशि के लोग जो बोलते हैं उससे मुकर जाते हैं। समय पर कार्य करना सीखना आज जरूरी है। कल कभी नहीं आता, इसलिए आज का कार्य आज ही पूरा करें।
तो Aaj Ka Rashifal आचार्य जी ने बताया कि कौन से कार्य आपके लिए लाभकारी है और किन कार्यों से आज आपको बचना चाहिए। यदि आपको किसी भी तरह की कोई समस्या है तो उसके लिए आप हमारे स्क्रीन पर दिए गए नंबर पर कॉल कर सकते हैं। आचार्य जी से अपनी समस्या का समाधान भी जान सकते हैं। तो पहले दर्शक हमारे साथ हिसार से जुड़ गए हैं विजेंद्र, बहुत बहुत स्वागत है जी आपका।
नमस्कार जी।
नमस्कार जी, जी पूछिए।
हाँ जी, पंडित जी से बात करवाइए जी।
जी पूछिए, क्या पूछना है?
हाँ जी पूछिए।
गुरु जी प्रणाम।
खुश रहो।
हाँ जी, मैंने मेरे आस्था के बारे में पूछना है जी।
बोलिए।
हाँ जी, मेरा नाम विजेंद्र है।
हाँ जी,
हाँ जी, सन उन्नीस सौ पिचासी दसवां महीना पच्चीस तारीख बार शनिवार सुबह सात बजे जन्म है जी।
बिल्कुल ठीक है।
हाँ जी, मैंने मेरी सेहत के बारे में पूछना, कारोबार के बारे में पूछना पंडित जी।
सेहत थोड़ा अभी समय अच्छा नहीं चल रहा आपका। सेहत सही होगी तभी कारोबार अच्छा होगा।
हाँ जी।
सेहत के लिए थोड़ा प्रयास करें आप, एक दो उपाय बताते हैं, उपाय कीजिए और अपनी इच्छा शक्ति को मजबूत करें।
हाँ जी।
वैसे तो अच्छे इंसान हैं, will power आपकी स्ट्रोंग है, परंतु इस समय राहु का प्रकोप आपके ऊपर चल रहा है, इसलिए एक किलो सतनजा गाय को आप शनिवार को जरूर खिलाएं और एक पीला कद्दू सोमवार को शिवलिंग पे रखें।
हाँ जी।
इससे क्या है, आपकी सेहत तीन महीने के अंदर अंदर बहुत बढ़िया हो जाएगी। सेहत अच्छी होते ही आपका काम भी चलेगा, पैसा भी आएगा और ये साल बहुत अच्छा रहेगा। धैर्य से आप कार्य करते रहें।
बहुत बहुत शुक्रिया विजेंद्र हमारे साथ जुड़ने के लिए। अगले दर्शक हमारे साथ रायबरेली से जुड़ गए हैं राजीव। राजीव जी, बहुत बहुत स्वागत है आपका।
नमस्कार पंडित जी।
खुश रहो।
पंडित जी मैं मेरी जन्म तिथि सत्ताईस चार तिहत्तर है।
सत्ताईस अप्रैल तिहत्तर, हाँ जी,
हाँ और दिन सुबह का है पता नहीं टाइम नहीं पता है।
कोई बात नहीं। एक नंबर बोलिए एक से बारह के बीच में।
एक से बारह के बीच में है?
हाँ जी, नौ नंबर है।
नौ नौ।
पूछिए क्वेश्चन क्या है आपका।
पंडित जी अपने भविष्य के बारे में जानना चाहती चाहते हैं स्वास्थ्य के बारे में।
बिल्कुल, स्वास्थ्य में कोई बड़ी प्रॉब्लम नहीं दिख रही। अच्छे इंसान हो, धार्मिक प्रवृत्ति के हो, परोपकारी हो। थोड़ा सा कारोबार में अभी थोड़ा सा थोड़ी दिक्कतें नजर आ रही है, परंतु थोड़ा समय है। मई जून के बाद ग्रह बदलेंगे आपके। मार्च में भी राहु केतु बदल रहे हैं, वो भी आपके लिए अच्छा है। कोई भी निर्णय लेने से पहले एक दो सलाह जरूर करें एक, लो, एक दो लोगों से, ताकि आपका निर्णय हमेशा अच्छा रहे। और केसर का तिलक लगाते रहिए। अगर हो सकता है तो शुक्रवार को गौशाला में आप जरूर जाएं, जिससे आपकी सेहत और कारोबार, पैसा सब कुछ आपको मिलेगा।
बहुत बहुत शुक्रिया राजीव जी हमारे साथ कार्यक्रम में जुड़ने के लिए। अगले दर्शक हमारे साथ शंकरलाल जुड़ गए हैं नूह से। शंकरलाल जी, बहुत बहुत स्वागत है आपका। शंकरलाल जी, बहुत बहुत स्वागत है आपका कार्यक्रम में। हमारी आवाज सुन पा रहे हैं आप? लगता है संपर्क टूट गया है, फिर से जुड़ने की कोशिश करेंगे। तो आचार्य जी, आज जिन लोगों का जन्मदिन है उनके लिए Khabrain Abhi Tak की ओर से हार्दिक शुभकामनाएं। और आचार्य जी से भी जान लेते हैं कि आज आपका दिन कैसा रहने वाला है, क्योंकि जितने भी लोगों का जन्मदिन है Khabrain Abhi Tak उन्हें शुभकामनाएं देता है। और साथ ही ये भी आचार्य जी से जानते हैं कि आपका दिन, आपका आने वाला साल कैसा आपके लिए रहने वाला है। आचार्य जी, जिनका जन्मदिन है
बिल्कुल, आज इनका जन्मदिन है, उनको बहुत बहुत शुभकामनाएं। श्री कृष्णम कुशलम करोतु। भगवान श्री कृष्ण आपको हमेशा खुश रखे। लक्ष्मी सदा तिष्ठतु, लक्ष्मी माता हमेशा आपके पास रहे। ये वर्ष आपके लिए अच्छा रहेगा। शुरुआती में थोड़ी सी कठिनाई रहेगी तीन महीने, उसके बाद आपका बृहस्पति अच्छा हो जाएगा। पैसों में आगमन होगा। थोड़ा सेहत का ध्यान रखें, आपसी विवाद से बचें और कार्य क्षेत्र में कुछ आपकी प्रशंसा होगी, पदोन्नति हो सकती है या आपको प्रशंसा पत्र मिल सकता है। तो ये कुल मिला के वर्ष अच्छा रहेगा। पहले तीन महीने थोड़े से खराब हो सकते हैं, उसके लिए आपको थोड़ा उपाय करना चाहिए। पीला मिष्ठान वीरवार को गरीब बच्चों को जरूर बांटें। आज का उपाय है, आपका वर्षफल शुरू हो रहा है, खीर गरीब बच्चों को बनाकर जरूर बांटिए।
जी, तो शंकरलाल जी से संपर्क हो गया है। शंकरलाल जी, बहुत बहुत स्वागत है आपका।
मेरी लड़की की उम्र है सत्रह मार्च उन्नीस सौ बयासी।
हाँ जी, सत्रह मार्च उन्नीस सौ बयासी रात के साढ़े नौ बजे।
रात के साढ़े नौ बजे। हाँ नौ से नौ में उसका जन्म हुआ था। मैं अपनी लड़की की नौकरी के बारे में पूछना चाहता हूँ जी।
बिल्कुल बिल्कुल। देखिए, सर्विस के लिए इसका प्राइवेट सेक्टर में तो योग प्रबल बन रहा है मार्च के बाद।
अच्छा जी।
गवर्नमेंट के लिए थोड़ा इंतज़ार करना पड़ेगा। अभी इसको अपॉर्चुनिटी मिलेगी थोड़ी सी छोटे लेवल की, उसे इसको पकड़ना चाहिए, बड़े की इंतज़ार नहीं करना चाहिए, क्योंकि छोटे से ही बड़ा आदमी पहुंचता है। तो ये सर्विस मिलेगी परंतु ये छोड़ देगी, ऐसा ना करें तो अच्छा रहेगा। और इसको कोई काला धागा हाथ में ज़रूर बांध के रखें और सर्विस एक महीने के अंदर अंदर मिल जाएगी, उसको पकड़ लेना।
बहुत बहुत शुक्रिया शंकर लाल जी हमारे साथ कार्यक्रम में जुड़ने के लिए। अगले दर्शक कुसुम हमारे साथ हिसार से जुड़ गए हैं। कुसुम जी बहुत बहुत स्वागत है आपका।
आज आ गई।
खुश रहो।
जी, कार्यक्रम में जुड़ गई हैं आप, पूछिए।
हेलो। हेलो, मैं कुसुम बोल रही हिसार से।
जी,
मेरे पति घर बनाने की सोच रहे हैं और घर नहीं बनाना मैं।
हाँ बोलिए, कुछ नाम वगैरह कुछ बोलिए।
हेलो।
हाँ जी, हाँ जी, नाम बोलिए।
मैं नाम उसके पिता का नाम भूपेंद्र।
हाँ भूपेंद्र जी, थोड़ा हाँ, बिल्कुल घर के लिए थोड़ा समय लगेगा, आप प्रयास कीजिए, क्योंकि अभी थोड़ा केतु खराब है।
हाँ।
केतु क्या है, काम में बाधाएं डालता है। आप किसी से को फाइनल करने लगोगे, कोई ना कोई दूसरा आदमी कह देगा ऐसा नहीं, ये खराब है, ऐसा है। तो थोड़ा सा धैर्य रखें और लाल तिलक अपने पति को बोलिए लाल तिलक लगा के जाएं, आप भी लाल बिंदी लगा कर प्रॉपर्टी ढूंढने जाएं, क्योंकि मंगल स्ट्रोंग होगा। भूमिपुत्र मंगल ही प्रॉपर्टी बनाता है, मंगल ही जमीन जायदाद का सुख देता है। तो मंगल को थोड़ा स्ट्रोंग करें जिससे आपकी जमीन जायदाद आपको मिल जाएगी।
बहुत बहुत शुक्रिया कुसुम जी कार्यक्रम में जुड़ने के लिए। तो फिलहाल के लिए कार्यक्रम में इतना ही। आचार्य जी बहुत बहुत शुक्रिया कीमती वक्त के लिए।
जय माता।